अज दे इस लेक्चर देवेच्छ डिसकस करांगे लेक्ट्रिकल डिजाइन ओफ ओवरहेड लाइंज इदेचे कवर होजेगा के लाइन दे कॉंस्टेंट केड़े उन देने ट्रांस्मिशन लाइन दे उस तो बस किन एफेक्ट प्रॉक्सिमिटी एफेक्ट इस टॉपिक देवेच अपना इस चैप्टर देवेच कवर करांगे नाल दी नाल अज जड़ा दूसरा टॉपिक होएगा ओदेवेच परफॉर्मेंस ओफ ट्रांस्मिशन लाइन ते ठर्टॉपिक देवेच डिस्रिब आदक मिल जेगा तुसी टेलीग्राम चैनल नों जोईन कर सकते देए तर्ट कर दें सब्सक्राइब गिलां कॉंस्टेंट ओफ ट्रांस्मिशन लाइन तो और अए कि यह सबराइब्स प्लाइन ना मतलब कि यह के पावर प्लान्ट भी ओसते बाद अलेक्ट्रिकल नर्जी जन्रेट भूर रही है ah okay अ फिर जन्रेटिंग स्टेशन कोई भी हो सगदा यह हो संद Sapadol trif jackets on Warpoint impressed और उस्तों बाद लेक्ट्रीकल नर्जी भी त्रांस्फर करना है ट्रांस्मिट करना है वोके ट्रांस्फर नीए ट्रांस्मिट करना है कित हो जेनरेटिंग स्टेशन टु लोड सेंटर एक के दे थु खरांगे की मिकेडा मीडियों यूज करांगे एप इस वायर्स कंड़ुक्तर आपां यूज करांगे ठीक होने में मिटीरियल है के थे बेसिक उफ एल्ट्रीकर engineering दी वीडियो देख्किंधे देख लेखे हो हुँ जिदो लेक्टरीक ला नर्जी नुँ जन्रेटिंग स्टेशन थोँ लोड सेंटर तक ट्रांसमिट करना है क्वेली थोगांगे कंड़क्तर थे थोगरांगे तोगफनगे कंड़क्तर होएा करेगा कोई कोई ओपासेसली नहीं हो जो कशोई फॉक फ्लो ओण होझे ड़ अघ्र Hammam विजिबल एजिस्टीविटी भी होएगी ओधा भी कोई ने कोई वैल्यू जड़ी या सानू कंसिडर करनी पाएगी आप आनू नाम अत्र नीगा सकते ओधे नाल कोई ने कोई एदे सेंडिंग एंड वोल्टेज ते रसीविंग एंड वोल्टेज दे विच्छे डिफरेंस दूस्टेंस करते ह像 कि कर दिये थिस्टम योज कर दे दुसे कर दे लिच कर दो स्यास्ट्न कि नइते सी सिस्टम दिवे चिए तेन ने थेन ने णी तर राय हुआ अ त्पिरियल डियाले इंसुलेटर सेम उन्देने बट सारे इंसुलेटर ने उन्दे एक इत्में अपान नेक्स्ट कदी डिसक्सिन करांगे इस टॉपिक देते हुआ को दो हुग कि विच्कार की ये ये विच्कार ए एर भी डायलेट्रीक मीडियम एक बंगा इनक पैस्टर दी फॉमला लिए ठीक पैस्टर बन गया कि तरीके देनर एधा मालो लाइन्द भी कि पैस्टन स्विए की कोई नक 열 किलियर हों जडी अपकेंड़क्टर यूज कर देब कर देब हो एसी ऐसार और यूज कर देपर यह कर देपें यह सी ऐसार मतलब किया विछ का आर एक इस टील दी वायर होएगी जडी टैनसाइल से त्रेंथ प्रोवाइड करेंगी मजबूती देगी कंडूक्टर नू ते आल जीजवान दी है ठीक है इनुर इस्टीक नलबट एंदा जिदो एदेविचु कारण फ्लाज पास कीट इनने कोई फ्लक्स परियूस का दी नहीं है ठीक है की मश्यूंत परियूस कर देगी फ्लक्स हो जेगी ते ओथ हो कि ये इनडिक्टर्स ठीक है इता मतलब किया lab कोई नी इने एक लिए ब्यक्व ढहा्ट ढहिं एक लिए इंट्सेंस ता नाम क्लिया कर बश्यान ये इतने में इने लाइन ऐसए पध्र मिशन लाइन ये प्रेस्टेंट लाय गी अर्फ सिंस्ट रिजिस्टन्स आप क्रंट दे रस्ते जर्कावट दो अगनेक्टर पैरलर चाल देवे ने उन्हें की यह कपैस्टन्स जड़ी ओधे करके आजेगी फिर जड़ा कंड़क्टर ए ओश्ट्रेंडड कंड़क्टर यूज की ता जो दो दो चुक्रंट फ्लो करेगा कोई ने गाहिए लगावचा नो ओके ते उस्तों बात जड़ी साधी लाईन यूज के इस्तिके ना नज़राएगी के ट्रांस्मिशन लाइन दे वेच्छ मोग जड़ी रेजिस्टन्स दे इंडेक्टन से ओसी डेवेच वेगी ठिक है ओके ते जड़ी यह दी कपैस्टर्स होएग ओ पैरलल देवे चोएगी ठीक है पैरलल देवे चोएगी दो लाइन आ दे क्लिएर होगा स्कूरेंट्स आ मतलब मॉडल बनेगा ट्रांस्मिशन लाइन दा अपा ज्यादा नी डीप जा वांगे ज्यादा डीप गये ते इसे टॉपिक ते यह अडे रहा वांगे सो में मोटिव की है इस लेक्चर दागे पानू नौलज मेल जेकर ट्रांस्मिशन लाइन दे कॉंस्टेंट केड़े करें अपा होने फिर रिकॉल कर देया रिजिस्टंस क्रेंट दे रस्ते दे विचर कावड नू रिजिस्टंस के इंदे ने होने थे कि यह लाइन नों जिते दोई बैठे जो तो दा क्रंट आ रहे हैं उत्व दागर मलोगन उलेक्ट्रिकल अर्जी जड़ी मिल दी पाई है वो कंड़क्टर दे थूए आ रही है उन जड़ा कंड़क्टर रिजिस्टंस दे रहे है क्रंट दे रस्ते दे रिकावड पार रहे है मल तो यह जी यह जी संगी ठीक एंटी कर लेनेया क्योंकि देवेचिवर यह ना in रेन स्पैसिफीक रॉजिस्टंस specific सिबिकर रिस्तंस इन विस्टी वीडि इंद एन्य तो एक अंस्टेंट ओन करके नहां स्केंड वान का थाप मां एक या अ्या अर्या ऐग्टर हैं जिन्ना मोर्क अंडक्टर ओऑ अन्य रिस्तंस कॉट तो एगि ओके प्र इसलेंस अ पदला गया ना नेक्स्क फिनरेटिंटन्स थिजरत अश्ट्रेटिंटर्ण अबदान थो जुड़ फ्लो खर्दपर डिनक्तर देटी विचों हो राल्ट्री इंक रॉनल अटनेटिंटर नाम अलब गीयोद इच्ट एकक्रण्ट जायरा चेंज यह वराया थेक अधिकत इच्छ फाइब आई जिनना करंट ते एक यह फ्लक्स होने ते विच एन फाइए होना ही वैसे एन फाइब आई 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 तो एन दी वैल्यू मान ली वन के मलेग एक अंड़क्टर दी का लगीती है ओके एंड़क्त नेक्स अगा कपेस्टन्स कपेस्टन्स होन कपेस्टन्स की होएगा क्यों बाइवी ओन एर जिडी चार जोएगी ठीक है जिए में तन पहले ना दस्या ही के दो कंड़क्टिंग सर्फेस ने ठीक है जिए दिए दो कंड़क्टर ने उन्हों सेपरेट कीता याड एलेक्ट्रिक मीडियम देनाल वो कपेस पैस्टन्स उन दिया ए डिस्ट्रिब्यूट वेगी सारी लेंथ देते ठीक है जित्तों आक लेंथ जाएगी वो सारी मतलब कपेस्टनस अनुदे जानी हो ऊसला इनने ठीक है कपेस्टनस फेर के दिख कोलोगी चार्ज बाए वोल्टस थे ठीक है जिनना मतलब क्यों किया इती पंडेश SayARA आर जा ऊंदी लाइन्स यह किया पिटे अिफ्रेंस ब्रट्मीन दी कंडॉक्ट्र औकेश आ की नेक्स STAR गैस चैन अफेक्ट सकेन तो की सम्झतेची सकेन ब्रद बड़ि बार चूनी हlles meant महलव जैसा अपणी गाले की डिया तो इंढमी गीस किन ने ड़ेटि ने को सहाथ डिवी को इनोंकर सिकेन ने सकेन की हूंदी किईसे इं मिकरbons के ने दी उन्हों अपा करने है जिन रेटंग स्टेशन तो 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 ते जा रहे लोड सेंटर अजा करे लोड अंटर ते मतलब साधे कार देवे च्वी सान्व एक्रिक्रिक अलेक्रिकलण अर्जी आरे तर्मड पावर प्लांड तो आ रही ए जान फिर जेड़े ने कहलो के जिनना दकार ते बठिन दे जाना घ्यान पठान कोट वाली साइड़ ते या उन्हां दा चलो लग चीजे जा मल ज़िते हैं जधे जानु मलव के जगा शस्ती मिड़े आप सारी है कंसीडर करनिया ना चीज्जा हुण स्केन एक्ट किया कि जिदो जनरेटिंग स्टेशन तो क्रंट गया लोड सेंटर वाल कि तो हो गया जनरेटिंग स्टेशन होना आप इन्हों थोड़ा जाका लिए कंड़क्टर दा साइज बढ़्डा कर लिए एकंड़क्टर दा साइज से कंड़क्टरे देहदा प्या दीट डंसी ओफ अल्टरनेटिंग करंट टू कॉंसंट्रेट नेर दी सर्फेस ओफ दी नहीं फ्लो करेगा उनकी करेगा स्केन देखए लागे फ्लो करेगा जिड़ा मतल्य अत兩 सरफेस ना उठेक लंट ज्याधा फ्लोकरेगा न देखिव अकुंस्के फ्लो और अधिक्रण्ट धे विच्चूं मलोओ संटर दे विच्चू फ्लोग करनदी बजाये ओधे सर्फेस दे तो फ्लोग परे वोदी सकेन सर्फेस उता सकेन नी होगा ना जय सब द ले दे बोडी है जड़ा सर्फेस उप्रली सता ist रही दे उन्हों आपसे के निया ते एधे भी स फेक्टर एफेक्टिंग स्केन एफेक्ट उन केड़े केड़े फेक्टर ने एड़े एफेक्ट कर देने सब तो पहला नेचर ओप मटीरियल मटीरियल दी नेचर देते करनगे दुजी काल डायमेटर ओफ वायर जेकर डायमेटर वदेगा ते स्केन एफेक्ट भी इंक्रीस हो डायोनुटी प्रोफ वाय डायामीट्र टाइमीट्र ओफ वायर कलेड़ सी प ऑफ वायर शेल अफ वायर्स इस्टिट मतलब किया को और भाफ किया स्ट्रेइंड किया हुदी यह तारा Kollegen a power police Board physicalि नालिया है है ठीक है सॉलीड तरह किया है पूरीदा पूरा ही मतलब अधरी आपा एक ही अधरी ठीक है जिदा मालो एक फेज ए जे ते विवज बरीक ता रहा है गयाने मिल शोड़ी शोड़ीया पतले पतले अधर अधर आगे मतलब सट्रेंड डे जेकर अलीडे मतलब कोई निया गए की या कंड़क्टर ते ओल सॉली बेर दें वाँ सॉलेड बिकन्डर सॉलेड बिकन्डर के लियर और गया लगा के सॉलीड इंडर दे सकेन्ड इफैक्टर ज्यादा होएगा सिट्रेंडर कंड़क्टर दे कंपैरीटिवली ओन तो फी बीग्र चुछ अले के विग्ख हुठ और देकर अघ। जोग ब्रीग frequency frequency के दे बदन दे नाल फ्रिक्वेंशी बदन दे नाल स्केन फेक्ट भी बदेगा increases with increase in frequency increases with increase in frequency increase with the increase in increases with the increase in frequency with the increase increase in frequency okay frequency बदन दे नाल जेकर स्केन फेक्ट इंक्रीज हो रहा है फिर डी सी वास्ते स्केन फेक्ट के नाएगा 0 क्योंके डी सी दी फ्रिक्वेंशी नियंदी एदा मला डी सी दे वेचे स्केन फेक्ट नहीं होएगा दी सी जिसकेन फेक्ट नहीं होएगा क्लियर हो गया पता चाल लगे ना फेक्टर केड़ेगड़े फेक्ट कार देने इसकेन फेक्ट नून निच्र अ मटेरियल डायमेटर ओफ वायर शेप अफफ वायर एंड फ्रिक्वेंसी ओके नेक्स्ट एप प्रॉक्सिमिटी एफेक कि फोने, दो कंडक्टर से और से कंडूडर से, आप स्टोस्य बॉंटीर कीकुनल fod इस सी, कर्णे, प्रपर्णी सब्सित्रीगिश्य करूंक्टर से नहीं मों करखा, सब्सक्राइब ५ो इस सब्सक्राइब वाग किसे भी कंडुक्टर देवेच डिस्टीब्यूट प्रपर ली नहीं दा जो दो जान दो तो बाट एक आप अपा उधी आल कर देपे जदो दो जान दो तो बाद अपने प्रेड़े लागे लागे जिदा होने एक अट्रे थे बीक अट्रे उधिनार किया हुँदा एक होली टारिवन दो दो फ्रोटिव प्रे हो फ्रेक्श साच हाँ एक और उपरकर दा यह एक साइड ते मुस्तिका अजे प्रया स О्पगारे झेकर है क्या है ऑन उफ नौ कर दिल्क अट्रण दैख और एक साउड praषो डेगा आइस एक पासिंपल जब लियसां सब्सका भ्र RS क्रIंट के मंना सारे कन अन्य देड़ करेगा हिगाना तर्फेर बॉला एगा त्टिकर द अननियट उते स отв scared कर की टीग तिक शादब इनेर भाय कर एंडगें के अध्रम चुनॉस् doubling करींडक्टर है के की डिस्टीबिशन ओफ क्रंट इन दी कंड़क्टर ठीक है एस कंड़क्टर कारके जड़ी फ्लक्स अप ओई या एच चो प्रपर लिक रंट नू डिस्टीब्यूट नहीं हो ए हूं देगी ठीक है इस अफ्ट इस काल्ड प्रॉक्सिमिटी एफेक्ट इनुग गणने प्रॉ करेगा पता चाल गया ना कि डिस्टीब्यूट नहीं हो या सारे कंड़क्टर बेच करंट इक्वल ठीक है तो जेकर इन दी ड्रेक्शन ओपोजीट होने एक अन्ड़क्टर एया थे कंड़क्टर भी या ए फिर किया ए एस साइड देते कॉंसेंट्रेट कर देगा क्रंट ज जेकर लाग लाग ड्रेक्शन दे सेम ड्रेक्शन जे विच्ट फ्लो करेगा तो फिर कियो एगा क्रंट ज्यादा इस ड्रेक्शन एथे आजएगा ठीक है क्रंट दे कंड़क्टर देसी से देविच ज्यादा क्रंट आजएगा तो जेकर ओपोजी ड्रेक्शन देविच फ् proximity effect next आगया transposition of conductors transposition trans trans नूँ वाकवी किये ते position वाकवी कि ट्रांस पोजीशन की उन्दाए कि जड़ा साथा conductor है ठीक है जड़ी अपा अलेक्टरिकल नर्जी नूँ ट्रांसमेट कर दें यां वो तेन एक दो तेन होन इनना दो मादे वेच पैस्टन्स यड़ी या हो त्रीक के दिवेगी इनना चेक पैस्टन्स यड़ी या अलाग गोएगी ते जड़े तीजा अर्थ देनाल करता प्याए ते आवी के जड़ा अधरे उपर एदर यह रहे होने विशका अवले चंड़क्टर देविच यह दिनाल कि वेगा कि तुहीं यह देखो कि चक्र पाएका जड़े लॉसी जोन गे वह उन सिमिट्रिकल हो जनगे के है कंड़क्टर देवे ज्यादा लाउस ने किसे अधर देवे ज्यादा काट ल अधर आफ त्री फेज़ लाइन आर स्पेस्ट इर्रेग्लर ली इस चीनु खतम कर नमास ते आपकी कर देया कोज डिस्टेंस तो बाद मालों एक किलोमेटर आपका कर देया जड़ा सब पहले नंबर वड़ा कंड़क्टरों दानों दुज्जे नंबर ते लाई दावा फेर वो एक किलोमेटर तक इस तरहीं खड़ी दावा मलब किया जड़ते इन फेस्टी देख देपेजे टावर दे टावर ते टावर ते एक डिस्टेंस तो बाद एक पटिकुलर डिस्टेंस तो बाद आपकी कर देया उनना कंड़क्टरां दी पोजीशन नू चेंज कर द आइद आए एड रेगुलर डिस्टेंस इन ओर तो मेग दिलाइन फेस्टेंस काइस टेंस थे अंड़क्टन सेट फीज़स समी ट्री पर नोमा से समीट्री काल मतलुंधा तेन आफ इस जान चे ब्रबर रहन इस कालड ट्रांस पोजीशन आफ कंड़क्टर्स इनविक इन च ट्रांस्पोजीशन ओफ कंडॉक्टर्स होने देवेच यह कॉंस्टन्ट दिगाल कर गिया रिजिस्टन्स ते कोई फैक्ट निया इंडक्टन्स ते कपैस्टन्स जेड़े ने उनन उस मिट्रिकल करना होंदा है ठीक है फिर कोई डिस्टेंस तो बाद की वाया मालो ए ए या भी या ए या एसी या हुने थे ए जडावा वह ए एए या एंग्ट एसी या फिर कोई स्टन्स तो बाद की वेया कि हा लास्ट दे आ गया इनन दुझे नंबर देला गे नो पहले नंबर देला लागे ओके हुने यह बड़ा सब हैठ अगया पहला तो उपर ही फिर उस तो एक ड़ा इसी वड़ा आ गया थे एक यह भी और सारा दी परजीशन चेंज होगी ना पहला अर्थ देनाल सी ही फिर भी होया हूने यह हो गया मतलब इस तरह किया कि अपां एक कॉंस्टन नूँ स्मिट्रिकल बनाउन वासते एक आप अपकर दे कोज डिस्टेंस तो बाद जड़े अपर संदेने उनने दी परजीशन नूँ चेंज कर देने इन्हों की कांदेने ट्रांस पोजीशन ऑफ पनेक्टर्स क्लियर नेक्स्ट आगे परफोर्मेंस औफ ट्रांसमिशन लाइंस ठीक होने तेन त्रां लाइन जूंदियाने एक साधी कुण दिये शौर्ट ट्रांसमीशन लाइं उन्चोर्ण समिशन के इलाई लाइन वेगी जिड़ा डिस्टेंस जिडिल ला लैंट कहलो ठीक है से ले एडिए वोल्ड रजदे वोल्ड अब भी एदिन यह व्लड जोड़िया वी के भी तो शेटी टो काटे 20ग बीकाट भी यार वोर्ट दो काटे लो जा एदुन बीलोव लेदें ठीक फिलोव 20KB वी ओसलाइननौ आपकी कमाँगे शॉर्ट थ्रांसमिशन लानिस उननल लाइन्स नू की कमाँगे शॉर्ट रांसमिशन लाइन्स हुन एदे वेच्छ जोदुँ हापाईनो एदे लोसीज क्यल्कुलेट करने या एदे दोनों चीज़ा ही कंसीडर करांगे रिस्टेंस एंड इंडेक्टांस क्लियर उस्तों बाद आगी मीडियम ट्रांस्मिशन लाइन से क्यों दोनों चाहिए सफों डीटां में लाइन लाओंगे में लाओंगे वोल्टेज लाँ वी उला मांगे वी के भी तो लैके 22 वी चुट लाँके 100 की तक सौंग अडेक्टे वी में टेक्टन्स एंड़ तक अल्सक्राइब कर साध्र दो आपमाई दी लाइन दे पर केलो के परफॉर्मेंस नों कल्कुलेट कर लाएं ओके समझ लागी के एदे वेचे कपैस्टेंस भी ले नहीं है आपमाँ नेक्स्ट आगी लांग ट्रांस्मिशन लाइन दिया अबाव लेंथ जड़ी हो एगी अबाव 150 किलोमेटर ठीक है ते वोल्टेज हो जेगी अबाव हंडर के वी उन्हों के हंडर के वी उन्हों की कहता है अपां लोंग ट्रांस्मिशन लाइन पतल लागया ने कि दापां कैटेग्राइज किता है अबाव चलासी फाइफाई लाइन किता है डिस्टैंस ते वोल्टेज दे साफना लेंथ की निया लाइन दी ते वोल्टेज किनी ये ओके ते ए बेच्वी आर येलसी मतरब तेन यह ने चिज्जां कंसीटर हो निया है क्लियर हो गया चलो नेक्स टे वोल्ट इस रेगलिएशन आफ ट्रांसमिशन लाइन वोल्ट इस राइशन कि इन दिये दिर आई इन वोल्ट इस एर दी रसीविंग एंड वैन राइज राइज दा मतलूं दा बदना समीदे पेजी ना यहरा राइज इन दी वोल्टिज आड छ्रियूं इंड फिन लोड इस थ्रोण रओ जोन ओप एकडम बांद करता है वोल्टेज किन्नी वदी रिसीविंग एंड दिते, दिस सेंडिंग एंड वोल्टेज जडियों सेम है, इस कॉल्ड वोल्टेज रेगुलेशन, फिर एक वरी तन में रुपीट करदना मां बड़ी असान जी चीज है, जदों लोड नूँ असी थ्रोन आफ कीता, लोड नूँ यहान लोड जडा बांध करता है, उस तो बाद रसीविंग एंड वोल्टेज दी, रसेंड वोल्टेज किन्नी रधी उन्नों की आफ गानता है वोल्टेज रेगौेल थी वदनी नचाहिए, तर्मिनल वोल्टेज जडियो ऑग नुगर हाने ए पर जैबात लिद मेंज वो का हिज़ लोल्ड रावल्ड रेड बॉल्ड रेगूसिन ठीक नहीं ओपक दग करांगे परसने इस रागूलेशन के दो थीछ है इस इक्वल टू sending and voltage minus receiving and voltage divided by receiving and voltage receiving and voltage multiply by 100 ठीक है एक ही है voltage regulation दा formula voltage regulation calculate करनगा ओके नेक्स्ट आग है efficiency of a transmission line efficiency दा मतलब की समय देजी तुहीं efficiency दा मतलब उन दावा जेड़ी पावर अस ही receiving and receive किती पावर received at at the receiving and receiving and to the receiving and to the to the मतलों दाव डिवाड कर दो सीन पावर received plus line losses power received plus क्योंका लाइन देवेच भी को इनको इनर्जी लोस्त हो ही ना line losses ठीक है एक ही आजेगी साड़ी efficiency ठीक है एक ही ये एफिशेंसी है दी रिश्योंका पावर सीड़ at the receiving and to the power supplied at the sending end of the transmission line is called and its transmission efficiency ठीक है योदो आपा दूमान प्लास कार दांगे ना ये पता केदे इकवल आजेगे पावर सीड़ी इस प्लास line line losses is equal to एक देख लूम देने sending and power sending and power ठीक है sending and पावर जे डिसान नूँ पावर उत्थो सेंड वही है ठीक है रस्ते जलासी है इना आप लासी आड़ की ते रसीव्ड पावर देवे चते वह सेंडिंग and voltage बन जेगी sending and power sorry power one clear efficiency effect of load power factor on regulation and efficiency के power factor दा की effect पाएगा regulation देखते पावर फेक्टर बहुत है बड़ी खतरनाक चीजा इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री दे जेकर आप पॉइंट आप व्यू तो गाल करिए ते power factor नो unity दे करीब रखना बहुत जुरूरी है नहीं ते losses बाद जान देने उनने इत्थे भी यही जीच जाने है ठीक है तो जेकर लोड इंडक्टीव है ठीक है regulation देगा लकर यह जेकर लोड इंडक्टीव है ठीक है वोस केस्दे वेच कियोएगा voltage regulation बदेगी voltage regulation regulation of the line increases voltage regulation of the line increases increases clear तो जे एदे नाल कियो है जेकर voltage regulation बदी ठीक है ते इंडक्टीव लोड ही इंडक्टीव लोड कारके किया voltage regulation of the line increases with decrease power factor क्योंकि इंडक्टीव लोड देनाल पावर फेक्टर है ठीक है इंडक्टीव लोड देनाल पावर फेक्टर कर दाए विद दी डेक्रीजिन पावर फेक्टर इंडक्टीव इन पार्फेक्टर एक्ट रियर यह क्पैस्टीव यह क्पैस्टीव यह जडिया voltage regulation जडिया ओ जडियोड डिक्रीज वोगी क्पैस्टीव देवे चे ठीक है इते इंक्रीज ओ और यह वोल्ड इस regulation capacity वी देखे इस देवे जडिवोल्ड इस राग्लेशन वा ओ डिक्रीज होएगी विद डिक्रीज इन पावर फेक्टर क्योंकर पावर फेक्टर कर एगा ना उदे नाल की वेगा मलब पावर फेक्टर कार वंड आए और अक्तिव हो खुण ताए है मैं ओके अ। इंडिक्टिव लोड मुच्टिव लोड इंडिक्टिव देवे जड़ीज वॉल्डेज ड्यॉट्राइशन पॉजिटीव होईगी तोher जडिवंडेज राग्लेशन वह ना नेक्तिव होएगी यह ता इस देना रिलेटर जड़ा क्वेश्चन जड़ा हो आएंदा है क्योंकि इंडुक्तिव देके इस देवेच की हो दा कि जड़ी सेंडिंग और वोल्टेज नड़ों में शाइधा रहेगी मतलब रसीविंग एंडेज वोल्टेज यह वो काट वेगी संडिंग और बोल यह देविच भी उन वेखो ना के पी के देएक विल हूं दा वी आई कॉस फाई ते आई के देएक वड़ा आगया आई आगया पी वी कॉस फाई दे और वेखो पावर फेक्टर एड़ा वा इन्वर्सली प्रपोर्शनल अले क्रंट दे जेकर पावर फेक्टर कड़ेगा यह क्रंट वड़ेगा यह क्रंट वड़ेया ते लॉसीज वड़े तो लॉसीज वड़ेदे आफिशेंसी कड़ी ओके पावर फेक्टर नो इसका करके मेंटेन रखना बहु जरूरी है एक फैक्ट उन दावा उनू कहने फ्रंट इफैक्ट ओ यही उन दावा के जदो अब वोल्टेज अंडिक वोल्टेज नारों वाजन दिया एक कपैस्टेंस वाले की इस दीगाल करता वे हमां ते उनुकी इंदे फ्रंट इफैक्ट कहिंदे नहीं है ओके नेक्स्ट आपा पढ़ना डिस्टिबीशन सिस्टम डिस्टिबीशन सिस्टम देविच कि अन होन भी सुम्झामागा है वह नहीं है वैसे मतलब जड़े जई दी पोस्ट ली अप्लाई करते ना बच्चे उनना दा मतलब रिस्ता ही फीटर देना पक्का हो यंदा है पाम योल जे लाइन मैन परती हो ने चाहे हो पाम सब्स्टेशन ते जान चाहे हो मैंलों कि फीटर न पिंदान तो बिलाउं कर दें उनके उन्हाने अक्सर सुने आँ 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 फीडर बांद दो गया फीडर चालदा पे आए फीडर होन की चीज फीडर एथे हम साड़े का सब्स्टेशन आया है का सब्स्टेशन पिछों लेक्ट्रिकल एनरजी आई आँ ट्रांसफार्मर में आँ शोग किताबा एगा श्याथ अवलीक 11 के वीदर ट्रांसफार्मर 11 के वीदर विच्वाइब मतलब की किता बासबार दिना जोड के चार पांज एरिये जनूं पांज ए बी सी टी टी पांज पेंड जिनना ना है का एबी सीडी इनन जोडता है एक तो एस दे यड़े य जोड़ी पाई यह पेंड दे ट्रांसफार्मर ता करिये उन्हूं करेंदी फीडर यह रोगरर है ना साब स्टेशन तो जड़ी लाईन निकल दी पाई यह साधे पेंड़न का पेंड़ने कमेंड़्यए उन्हुन कीड़ने फीडर हुन उस तो बाद इक तुं जो आपां 11 क देवी नू 440 वोल्ट दे वेचे मतलब आपा step down कीता है step down ही करांगे ना चारो चारी बोल्ट दे step down कर दे पे या उस्तो बाद किया इच चू अपा चार तरह ते तेने फेस कर लेने या तेने फेस चार तार चार तरह यो नहीं है ना जोनू 3 पेस चाईदा नो 3 फेस देता की जनू सिंगल फेस देता की आई डी लाइन उस्तो बाद अग्गे जांद यह नू कहिंद डिस्टीबीटर होने यह दिस्टीबीटर ने दे विच्वाप टैपिंग्स लेन यानि ठीक है टैपिंग्स मतलब वकवक कार वी ओड़ने या ना इनू कहिंद ने सर्विसमेंस क्लियर साब स्टेशन तो जड़ी लाइन निकली पेंड़े ट्रांसवार्मर यहां मले दे ट्रांसवार्मर नों आका जोड़े आनू केंदेने फीडर उस तो अग्गे जड़ी मतलब स्टैप डाउन हों तो बाद जड़ी वोल्टेज अग्गे लाइन निकलेगी उन्हों कहता हैंगे डिस्टीबीटर तो जड़ी लाइन मतलब होना अलमारी लगी एगर सबस्टीबीटर देटीबीटर पर नें जिस्टीबीटर कर लेएं में कोई आउका आद नियागा बत्के अपके आज मैं बखेंगा अपने इंस्ट्राग्राम्य भी तानो दमागा तूसी यूथ्थे वी ये कोई कोई क्वیशन हो भी एक पोस साग से सीड़ी क्रिश प्रैइमरी डिस्टिबीशन प्रैमरी डिस्टिबीशनाओं नंबर दो लैड़ सप्लाई देनाcolor 440 वोल्ट उन्हों के देने स्केंटरी डिस्टिबिशन एव एग 11 KV ठीक अबट डेकंजूमर नुजडिया पर सप्लाई देनिया एव एगी 440 अब लीक दोसो भी बोल्ट सिकेंटरी डिस्टिबिशन देविच वोल्ट जो एगी एक नेकस्ट गाइन डिसी डिस्टिबिशन होने डिसी डिस्टिबिशन किए एवी बड़ी सिंपल जी चीज में ए थे वेच बीकोई खास चीज नहीं की क्योंकि अपाम कुरामियन या के अई सद्विक कंडॉप्त कुलियर होजें में चाहिए सब्सक्राइब एक न दिए विजिए लित की अऩर्टेजा के तू वायर सिस्टम होएगा के द्सलीफ को अटीफ है यहाँ जा सब्सक्राइब क235 एक पंटीफ बेक सब्सक्राइब एंडर कंडुक्त्राइगा एक पाश्टिव एक पॉप सिय गयुग साड़ेंगता यह सब्सक्राइब आल्रान टिस्टिबूट करन किना सब्सक्राइब Systems of distribution system और केडिकर नेक्शन स्कीम आप आफ वर्त देयां है ठीक है यह मतलग केंतरा धिया बेसिकली यूदियान गयाने रेडियल शिस्टम रेंग में शिस्टम और इंटर कनेक्टर शिस्टम और अपड़ता दे यह डिपैंड का रधा किते आपकेदी स्कीम लोगनिया ठीक है चलो उन्हें कर यह सब तो पहला आगा रेडियल सिस्टम रेडियल सिस्टम दे विच गीए सबस्टेशन ठीक है एथे मैं एस बना नामा क्योंकि डीसी देए सीदियर स्कीम सेमीने यह देविच यह नहीं मैं कहेवांगा कि इसी डीसी यह आफ हीडर निकल गे नहीं ठीक है एथे ट्रांसफर्मर लगाता है जे एसी सप्लाई है यह दीसी है तर्फिर एथे ट्रांसफर्मर नहीं लगेगा ते आफी डीक है pod Sylur ते आरड डिस्टीबिटर है आरड़ा डिस्टीबिटर कहा leo डिस्टीबिटर ते यह इतों की यहbeits bathrooms करते हैं हूने एक हडा-radial system है इन्हों की कमांगे-radial system एज़ सर्फ एक conductor ही मतलब radial system कि ही के single substation तोह ही fit कर दे पहे यहां distributor मतलब जहां कहाल किया है कि सरफ साइब और एक पोंट तोँ ही डिस्टीबुटर चुट पीडो रही है एक को एंडिटों ही डिस्टिबूटर लिदावा फीडो ह म reference नाóc और फैरेयों किरेगए यह यहनी अनीशल को स्टा का कर्टम दितनि चिन्यut faz05 पीनिमिम से मिनिमम इनिशन कास्ट्रा मालोश श्रेवादे इव करताम के कर्चों। से क्विनित हीो छ пров सिरो दीफिशन नी hype कुम्णा सीम्फ फीड़े नीह लॉट्र कार्टों दॉ दैड जिया डेड़न गय। डिस्टीब्यूटर जो तो फीडर दे लाग गया होते स्ट्रेस ज्यादा होएगा जोड़े दूर दे बंदे होंगे उन्हों वोल्टेज काट मिलेगी नुकसान और किया नुकसान हो सगदा है हुरे नुकसान मानलो फॉल्ड पै गया थे ते सारी सप्लाई बंद कोई आल्ट मानलो एक साथस्टेशन यसाथस्टेशन दोया पड़ृण चाहेज आए वासोपस्टेशन नि-ःत फिह पीड़ेट तहां ठीक है एफ्टेक री और की किता है थे आपा फीडर नुको माता ते करेंग बनाता ठीक है ए डिस्टीबिटर रहा उते आपा डिस्टीबिटर रहे एक सिंगल एंड तो फीड़ो रहा ही ना लोग अधिस्टीबिटर रहे ते आ किया सर्विसमें से नहीं होने एदे वेचे किया A B C D T E मलब तेन आपां सप्लाई जेकर सानु कोई कहतरी की प्रावलम आभी जान दिया कैसे भी शक्षन दे फॉल्ड पाहिन दाए तेस जड़ी साडे बाकी शक्षन नू बिना अफेक्ट कीते हां मलो आपा पहले शक्षन नूमी क्यान तो पाव एक सिंप्ली जेकर फॉल्ड इस शक्षन जोते पहा गया सानु सप्लाई जड़ी हो बंद नी करनी पर कि डिस्कनेक्ट नी उन दी ओचल दी रहेगी सप्लाई वो देवेच की ही वो देवेच सारा सिस्टम ही बंद करना पाहिना इथे फॉल्ड पाहिन या सारे कार बंद बाट एथे दनी कोई चक्क्रनी आगा ये म इंट्रकनेक्ट की सिस्टंव ता मतलब किया कि एक फीडर मुआ डू सबस्टेशना तों जोड़े आया है दो सबस्टेशन देना जोड़ेए है सिंपल मौल एदेवे जहों जे माल वी इत्थों ही सप्लाई भेलो जन दी आताय दुजा सबस्टेशन देन्दा रहोगा ते एक यह रिंग में जड़ा आप सिस्टम ही ना ओही यह साथ एक फीडर आपा रिंग में देविच यूज करना ओके स्टुडेंट नेक्स्टे रिक्वाइर्मेंट ओफ डिस्टिविशन सिस्टम प्रॉपर वोल्टेज वोल्टेज एड़ी प्रॉपर मिलनी चाहिए दिया ठीक है ए मतलब यह एज पर इंडियन एलेक्टिसिटी रूल देना चलिये थे प्लस माइस इक्स परसेंट जड़िया ओ मतलब वोल्टेज होनी चाहिए ठीक है उदा मतलब किया कर दोस्तों ती वोल्टेज यह और स्टैंडर वोल्टेज कार तो कर दोस्तों सूरा हो यह ठीक और वोल्टेज मिलनी चाहिए है यह जिन्नी कंजीमरती डिमांड हो यह उन्नी मिलनी चाहिए होन माललो तो आँ अट अडिधिमांड वद गी है सुपोस करत तक एसी लवाल है होन बजली बोट वाले कहतना साड़ देशाप्लाई निया का यह सित लिवाई नी सागद यह द मुंन फ्यूचर देभinku अपना प्लान कर सकते कोई फी इंडस्ट को ओन ही निया था Hz ओके नेक्स्ट फीड़ डिजाइन सक्वतर डिजाइन डिजाइन इन डिजाइन ब्लम सीथ में फिदर नोँ आपा डिजाइन कर लगया की भी यह देया करंट के अन्ड कारिंग का पैस्टी मि जिड़ा मेइन कंसीटरीं इस इसन्ट कार लगया ओक यह क्लिए यह क्रेंट केरिंग का सिद्धें पर क्पैस्टी एक ट्रेंद ही अ क्लियर तो जेडर डिस्टीबूस्टर जो आप डिजाइन कर देया ओधे जीडी मेन कंसिडरेशन उन्दी या तान दस्या ना प्लास माई ने शिक्स परसंट तो काट वाद नहीं होनी चाहिए ओके ये देवे चुन दिये वोल्टेस ड्रॉप एचली में इन कंसीडरेशन दिया ओकिन दिये वोल्टेस ड्रॉप ओके स्टुडेंट्स होप सो तानों अज दे लेक्टर चे काफी को सिखने मिले आएगा ते चैनल नों शेयर कर देखरो अपने दोस्तां देनाल क्योंकि ये दिन आली मोटीवेशन मिल दिये नेक्स्ट वीडियो नुबनाऊं देली ओके स्टुडेंट्स थैंक यू